चोपड़ा एजुकिस ने यूटूब चनल पर मैं हरसाई चोपड़ा आपका हर्देख स्वागत करता हूँ मेरे प्यारे बच्चो B.H.U. याने बनारस हिंदू उनिवर्सिटी देश की लोगप्रिय उनिवर्सिटी है इसमें काफी सारी यूजी वर पीजी कोर्स करवाए जाते हैं मेडिकल फिल्ड में MBBS, BDS, आईरवेदा, वेटनरी, B.H.C. नर्सिंग, बीफार्मा जैसे कोर्स करवाए जाते हैं इसके अलावा अन्य कोर्सिज जैसे B.H.C. एग्रिकल्चर, B.H.C., B.A., B.C.M., B.A.D. की कोर्सिज में एड्मिशन के लिए B.H.C. अपना अलग से इंट्रेंस एक्जाम खुद कंड़क्ट करवाता था लेकिन अभी 21 से ये एक्जाम N.T.E. कंड़क्ट करवा रहा है और इसके एप्लिकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं यह है एक Central University है इसलिए इसमें Medical Courses में Admission NEET Score पर होता है और MBBS, BDS में Admission MCC द्वारा कांसलिंग करवा कर दिया जाता है I.U.S.C. में भी Admission A.T.C.C. द्वारा कांसलिंग करवा कर दिया जाता है तो अगर आप B.H.U. के MBBS, BDS और I.U.S.C. में जैसे आईरवेद, हुमेपैति कोर्स में Admission लेना चाते हैं तो आपको अभी किसी प्रकार का कोई भी Forum फिल करने की आवश्यक्तन नहीं है रेजल्ट आने के बाद जब MCC और A.T.C. की कांसलिंग स्टार्ट होगी तब आप Registration करके इसमें Admission ले सकते हैं B.H.U. के Veterinary कोर्स में Admission भी Neat Score पर होता है मगर 2020 तक B.H.U. अन्य कोर्सेज में Admission के लिए जब Intrance Exam के लिए Registration करवाता था तब उनी के साथ Veterinary का भी Registration करवा लेता था और Neat का रेजल्ट आने के बाद अपने Website पर Score अपडेट करवा कर खुद काउंसलिंग करवा कर Admission देता था मगर अभी इसी साल से जब से N.T.A. exam कंड़क्ट करवा रहा है B.H.U. का तब से Veterinary के लिए Registration का कोई Option नहीं है इसमें इसके लिए Code 136 है मगर वो Registration में सोन नहीं हो रहा है इससे ये Clear होता है कि Veterinary के लिए B.H.U. दोवारा अलग से Registration करवाया जाएगा और ये जब Registration स्टार्ट होगा तब हम आपको Inform कर देंगे आप हमारे साथ जुड़े रहें इसके अलावा जो बाकी Courses हैं जैसे B.H.C. Nursing है, B. Pharma है तो इनके लिए B.H.U. दोवारा अलग से Interrence Exam कंड़क्ट करवा कर Admission दिया जाएगा तो अभी इनके Form Start नहीं हुए हैं जैसे ही B.H.C. Nursing वगरा के Form Start होंगे B.H.U. के आपको Inform कर देंगे इसके अलवा बाकी सारे इसमें Courses हैं जैसे Agriculture है, मतलब कि U.G. के 31 Courses हैं इससे पहले हम देख लेते हैं इसका Important Dates तो इसके Online Registration स्टार्ट हो चुके हैं 14 अगस से तो इनके जैसे ही Registration स्टार्ट हुए थे मैंने वीडियो बनाया था लेकिन उसमें इसके Information Browser में ये दिखाया गया था कि आप Veterinary का भी इसमें Option था लेकिन जब Registration करते हैं तो इसमें Veterinary का 136 Code शो नहीं हो रहा था तो इसका मतलब इसके Veterinary के Registration अभी Start नहीं हुए हैं तो मैंने उस वीडियो को Private कर दिया था तो अभी इसमें जो इसकी Last Date है वो 6 September 21 रखी गई है यानि कि आप 6 September तक BHU के Intrance Exam के लिए Registration कर सकते हैं 31 Courses के लिए इसके अंदर जो Payment की Date है वो 7 September रखी गई है Examination Fees की और जो इसकी Fees लगेगी इसमें जो General Category OBC और EWS Category के हैं उनके लिए 600 रूपीज लगेगी SC, ST, PWD और Transgender के लिए 300 रूपीज होगी इसमें इसके बाद सास्तरी Courses के लिए General OBC, EWS के लिए 400 होगी और SC, ST, PWD Transgender के लिए 200 रूपीज होगी इसके अलावा आप इसके अंदर अगर 2-3 Courses के लिए अलग से Registration करवाना चाहते हैं तो उसके लिए Fees भी 400 और 200 रूपीज अलग से होगी एक से ज़्यादा Cours के लिए आप Registration करते हैं इसमें क्रेक्शन फैसलेटी रहेगी 8 से 12 सिप्टेमबर 21 तक और बाकी प्रोग्राम आपको बाद में बताया दिया जी जाएगा इसमें एक्जाम के लिए सभी MCQs होंगे तो आप इसका Information Browser डाउनलोड करके इसमें पढ़ सकते हैं पूरी क्या कंडिशन है इसका जो Application Form का Apply करने का जो Process है वो बिल्कुल Simple है नीट जैसे ही है 4 Step में Form Complete होगा 1st Step में Registration करना है 2nd में Online Application Form Fill करना है 3rd में Image Upload करनी है Image में आपको Photo और Signature दो ही Upload करने है इसके बाद में Payment करना है और Payment करने के बाद में Confirmation Page का Print ले लेना है अभी हम देखते हैं इसके लिए Registration कैसे करना है तो आपको bhu.nta.nic.in की वेबसाइट पर विजिट करना है वहाँ आपको Registration UG का Option मिलेगा उस पर क्लिक करना है तो अगर आपने अभी तक Registration नहीं किया है तो New Registration पर क्लिक करना है Registration कर लिया है तो Already Registration Candidate में Sign In पर Application Number, Password इसमें Fill करके Security Pin फिल करके Submit पर क्लिक करना है Login करेंगे तो आपका Next Step आ जाएगा इसमें सबसे पहले मैं New Registration पर क्लिक करता हूँ New Registration पर क्लिक करने के लिए यही चार इस्टेप दिखा रखे हैं Registration Application Form, Image Upload और Fees Payment इसमें Information Browser आप पहले डाउनलोड कर लें उसके बाद में यह Decide कर लें कि आपको कौन से Courses के लिए इसमें Registration करना है अभी जो इसमें 31 Courses हैं वो इस परकार से हैं इसमें 131 BA Owners Arts के लिए Cours है 132 BA Owners Social Science के लिए है 133 जो है वो Become Owners के लिए है Financial Market Management के लिए है 135 BSC Agriculture और BSC Agriculture RGSC के लिए है इसमें तो Agriculture के लिए भी जो Medical Student हैं वो काफी एक्जाम देते हैं तो इसमें आप Agriculture का भी Forum भर सकते हैं तो आप इसमे 135 Code इसमें Apply कर सकते हैं तो जो भी आपको Forum फिल करना है जिस कोर्स के लिए इंट्रिंस एक्जाम देना है उस पर टिक कर दें यहाँ पर 135 कोर्स से 137 BALLB Owners के लिए है इसमें 136 यो नहीं हो रहा है वो Veterinary के लिए है तो इसमें BHU दोवारा खुद से Registration करवाय जाएगा और यह Registration जब भी स्टार्ट होंगी मैं आपको Inform कर दूँगा इसके बाद में 151 कोर्स LLB Owners के लिए है इसमें आगे 152 कोर्स है वो BPA के लिए है 171 है BPA के लिए है इसमें BPA में भी अलग-अलग है Classical Music Indian Classical Music अलग-अलग है इसमें 171 है 172 है 173 है BPA का 174 है 175 176 इसमें है आगे 177 यह सारे BPA के कोर्स है 180 BFA का है और इसमें 181 BSC Owners Math Group का है और 182 BSC Owners Bio Group का है यानि इसमें आप Math से BSC भी कर सकते हैं और Biology से BSC भी कर सकते हैं 187 Sastry Owners का है 188 है वो B Vocational Courses के लिए है 188 है 189 है 192 B Tech Food Technology में है 193 Dairy Technology में है 194 है वो Computer Application में है इसमें 564 B.A.D. Hindi English Language में है 565 भी B.A.D. के लिए है अगर आप ने B.A.C. कम्प्लीट कर रखा है बोटनी, Geology, Chemistry, Physics से आप B.A.D. करना चाते हैं तो 565 कोर्स अपलाई कर सकते हैं इसमें B.A.D. में इसके बाद में इसमें जो Mathematics के लिए है 567 B.A.D. के लिए है 568 भी B.A.D. के लिए है और इसमें 716 भी B.A.D. के लिए है 717, 718 और 719 कोर्स भी B.A.D. के लिए हैं इसमें तो ये Total 31 कोर्स हैं इसके लिए अभी Registration स्टार्ट है तो आप Registration कर सकते हैं Registration की Last Date वो 6 September रखी गई है तो आप इसका Information Browser डाउनलोड कर ले उसके बाद ये सारी Condition देख लें इसमें वीडियो के Last में आपको Important Point बता देता हूं अगर आपको B.A.D.E.C. के MBBS, B.D.E.C. में Admission लेना है तो अभी कोई Registration नहीं करना है MCC की Counseling करवा कर इसमें बाद में Admission दिया जाएगा इसके अलाबा आप Veterinary में Admission लेते हैं तो Veterinary के लिए BHU खुद से अपना Counseling Conduct करवाता है तो इसके भी अभी Registration बाद में होंगे आप Websites के Touch में रहें मैं भी वीडियो बढ़ा दूँगा कि कब Veterinary के Registration स्टार्ट होंगे BHU के अभी इसमें जो बाकी Courses हैं उनमें आप Admission लेना चाते हैं जैसे BSA Nursing हो गया इसके बाद में आपका जो है B Pharma हो गया तो उसके लिए BHU अलग से अपना Interence Exam हम Conduct करवाएगा उसके भी Registration अभी Start नहीं हुए है इसके Registration बाद में Start होंगे तो बाब को Inform कर देंगे इसके अलावा जो बाकी 31 Courses हैं मैंने आपको अभी बताया है इनके लिए आप Registration करना चाते हैं तो 6 September से पहले इसमें Apply कर दे इसका Interence Exam लगेगा को Inform कर देंगे मिलेंगे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में तब तक जैखिन